हेलो लर्नर्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर Laxmi Narayan आज आपके सामने प्रस्तुत हूँ एक नए वीडियो लेक्चर के साथ। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Price Discrimination या Discriminating Monopoly. तो हम शुरुआत में जान लेते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन शब्द से हमारा क्या अभिप्राय है। जैसा कि हम जानते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन का मतलब है डिस्क्रिमिनेट करना, यानी भेदभाव करना। किस चीज़ों में, किस चीज़ में? प्राइस में। अगर कीमतों में भेदभाव होता है तो उसको हम Price Discrimination कहेंगे। हिंदी में इसको हम कीमत विभेद कहते हैं। और एकाधिकार की वो स्थिति जिसमें एकाधिकारी Price Discrimination करता है उसको हम Discriminating Monopoly कहते हैं, यानी भेदमूलक एकाधिकार या विभेदीकृत एकाधिकार के नाम से इसको हम जानते हैं। चलिए शुरू करते हैं और शुरुआत में हम जानते हैं कि कीमत विभेद से हमारा क्या अभिप्राय है। आइए हम श्रीमती जॉन रॉबिन्सन की डेफिनेशन देखते हैं। उनके अनुसार the act of selling the same article produce under single control at a different prices is known as Price Discrimination. वो क्रिया जिसके द्वारा एक जैसी वस्तु जो एक ही फर्म के नियंत्रण में है उसको अलग-अलग कीमत से बेचा जाता है तो उस क्रिया को हम कीमत विभेद कहते हैं। ये श्रीमती जॉन रॉबिन्सन की डेफिनेशन। आइए अब हम डूले की डेफिनेशन देखते हैं। प्रोफेसर डूले के अनुसार Discriminatory Monopoly means charging different rates from different customers for the same good और सर्विसेज। दोनों डेफिनेशन में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे सिर्फ गुड की बात, आर्टिकल की बात की गई है, यहाँ पे वो गुड्स भी हो सकती हैं, सर्विसेज भी हो सकती हैं। प्रोफेसर डूले के अनुसार एक डेफिनेशन और देख लेते हैं। प्रोफेसर बेन्स की डेफिनेशन है, Price Discrimination refers to the practice by a seller to charging different prices from different buyers for the same good. यानी कीमत विभेद उपभोक्ता, उत्पादक का वो व्यवहार है जिसके द्वारा वो ग्राहकों के अलग-अलग समूह से एक जैसी वस्तु के लिए अलग-अलग कीमत वसूल करता है, तो उसको हम Price Discrimination कहेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि Price Discrimination क्या है, कीमत विभेद क्या है। कीमत विभेद वो स्थिति है जिसमें एक एकाधिकारी ग्राहकों के अलग-अलग समूह से या अलग-अलग ग्राहकों से एक जैसी वस्तु के लिए अलग-अलग कीमत वसूल करता है, तो उसको हम Price Discrimination या कीमत विभेद कहते हैं। इस क्रिया को हम कीमत विभेद कहते हैं और जो ऐसा करता है एकाधिकारी उसको हम Discriminating Monopoly कहते हैं या Discriminating Monopoly सिचुएशन है वो विभेदीकृत एकाधिकार के नाम से भी जानते हैं और इसको हम भेदमूलक एकाधिकार के नाम से जानते हैं। आइए ये जानने के बाद हम डिस्कस करते हैं कि कीमत विभेद के प्रकार कितने हैं। कीमत विभेद तीन प्रकार, चार प्रकार का हो सकता है। पहला है ज्योग्राफिकल Price Discrimination, भौगोलिक कीमत विभेद। जैसा कि नाम से पता है, भौगोलिक का मत, हमारा से हमारा मतलब है भूगोल के हिसाब से, यानी कोई उपयोगकर्ता कहाँ बैठा है भौगोलिक स्थिति में, तो उस आधार पे अगर कीमत विभेद होता है तो इस प्रकार के कीमत विभेद को हम भौगोलिक कीमत विभेद या ज्योग्राफिकल Price Discrimination कहते हैं। जैसे कि किसी एक वस्तु की एक ही उत्पादक हरियाणा में अलग कीमत लेता है और तमिलनाडु में उस, उसी वस्तु की कीमत अलग वसूल करता है। तो इस प्रकार के कीमत विभेद को हम जियोग्राफिकल Price Discrimination कहते हैं, भौगोलिक कीमत विभेद। इसके बाद अगला है हमारा पर्सनल Price Discrimination, व्यक्तिगत कीमत विभेद। व्यक्तिगत कीमत विभेद क्या होता है कि जब डिफरेंट इंडिविजुअल्स को अलग-अलग कीमत पे बेचा जाता है व्यक्ति के हिसाब से, यानी व्यक्तियों के हिसाब से अगर Price Discrimination होता है, नॉर्मली जब व्यक्तियों के हिसाब से Price Discrimination होता है, इसका अर्थ ये हुआ कि इनकम के आधार पे नॉर्मली ये होता है कि जो अमीर और गरीब हैं उनसे अलग-अलग कीमत वसूल की जा सकती है। इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि एक डॉक्टर है, सुबह बैठता है वो एक अच्छे पोश इलाके में, एक बड़े हॉस्पिटल में, वहाँ वो पर पेशेंट पाँच सौ रुपये चार्ज करता है ओपीडी की सर्विसेज। शाम को वो एक स्लम एरिया में बैठता है तो वहाँ पे वो सौ रुपये चार्ज करता है एक पेशेंट के। तो ये जो है ये पर्सनल Price Discrimination है, व्यक्तिगत कीमत विभेद है। नेक्स्ट है हमारा व्यक्तिगत कीमत विभेद के बाद उपयोग आधारित कीमत विभेद। उपयोग के आधार पे, यानी जिस वस्तु और सेवा की वो एकाधिकारी बिक्री करता है उसका उपयोग कहाँ होता है उस आधार पर कीमत विभेद हो सकता है। जैसे बिजली की आपूर्ति हरियाणा में जो बिजली वितरण कंपनियां करती हैं, अब वो जो कंज्यूमर घर में यूज करता है बिजली को उससे अलग कीमत वसूल करती हैं, जो इंडस्ट्री में यूज होती है उसके लिए अलग कीमत वसूल की जाती है, जो ट्यूबवेल पे एग्रीकल्चर पर्पसेज के लिए यूज होती है ट्यूबवेल वगैरह पे उसके लिए अलग प्राइस चार्ज करता है। तो इस तरीके का कीमत विभेद जो उपयोग के आधार पर अलग-अलग कीमतें चार्ज करता है तो उसको हम उपयोग आधारित कीमत विभेद कह सकते हैं, यानी उपयोग के अनुसार कीमत विभेद हो सकता है। इसी तरीके से समय के अनुसार भी कीमत विभेद हो सकता है। जब एक ही वस्तु की अलग-अलग समय पे कंजम्पशन है उसके आधार पे कीमत विभेद होता है। आपको शायद ध्यान ना हो आप में से बहुत सारों को, लेकिन पहले जब टेलीकॉम रिवोल्यूशन से पहले क्या होता था कि सुबह नौ से शाम के नौ बजे तक टेलीफोन की जब हम कॉल करते थे तो अलग रेट होता था, शाम को नौ बजे से सुबह के नौ बजे तक का अलग रेट है। ये और ज़्यादा इसको टाइम के आधार पे हम डिवाइड कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो कीमत विभेद होता है, इस प्रकार का जो कीमत विभेद होता है उसको हम समय अनुसार कीमत विभेद कहते हैं, यानी टाइम के अनुसार Price Discrimination होता है। मान लो अभी गर्मी हो रही है और गर्मी में जो दोपहर होता है शाम के दो तीन चार बजे बिजली की डिमांड सबसे ज़्यादा होती है, तो उस स्थिति में जब पीक डिमांड होती है उसका प्राइस अलग हो सकता है, और जब सुबह के समय जब ठंडा मौसम है, जब कूलर और एसी बंद होते हैं, उस समय प्राइस अलग चार्ज किया जा सकता है। तो वो समय के अनुसार उस वस्तु का उपभोग किस समय होता है या उस सेवा का उपभोग किस समय होता है उसके आधार पर कीमत विभेद हो सकता है, उसको हम समय अनुसार कीमत विभेद कहते हैं। आइए अब हम जानते हैं degree of Price Discrimination. Professor Pigou ने Price Discrimination की तीन डिग्रीज हमें बताई हैं। First degree of Price Discrimination, second degree of Price Discrimination and third degree of Price Discrimination. First degree of Price Discrimination क्या है, या Price Discrimination of first order, Price Discrimination of second order और Price Discrimination of third order. तो फर्स्ट ऑर्डर का Price Discrimination क्या है?
First degree price discrimination refers to a price discrimination in which a monopolist charge maximum price that a consumer is willing to pay. यानी उपभोक्ता जितनी कीमत देना चाहता है, जितना विलिंग है पे करने के लिए, उसको वो उतने में ही देता है। अगर मान लो एक पेन है, अच्छे क्वालिटी का पेन है, जो व्यक्ति उसकी पाँच सौ रुपये कीमत दे सकते हैं उसको वो पाँच सौ में देता है, जो उसकी साढ़े चार सौ रुपये कीमत दे सकते हैं उसको वो साढ़े चार सौ में देता है, जो उसकी डेढ़ सौ रुपये कीमत दे सकते हैं उसको वो डेढ़ सौ में देता है। तो इस तरीके का जो Price Discrimination होगा, इस तरीके का अगर Price Discrimination है तो उसको हम फर्स्ट डिग्री Price Discrimination कहते हैं। फर्स्ट डिग्री या फर्स्ट ऑर्डर Price Discrimination को समझने के लिए हमें उपभोक्ता की बचत को जानना जरूरी है, कंज्यूमर सरप्लस। और कंज्यूमर सरप्लस हमने देखा था क्या था, उपभोक्ता की बचत क्या थी। उपभोक्ता की बचत से हमारा अभिप्राय वो स्थिति है जिसमें उपभोक्ता जिस वस्तु की कीमत देने के लिए तैयार है और जितना वास्तव में देता है उन दोनों में अंतर हो। यानी जो व्यक्ति किसी पेन के लिए पचास रुपये देने के लिए तैयार है लेकिन उसको वो चालीस रुपये में मिल जाता है तो उसका कंज्यूमर सरप्लस दस रुपये हो गया। लेकिन यहाँ एकाधिकारी क्या कर रहा है, जो जितना देना चाहता है उतने में ही देता है, मैक्सिमम प्राइस जितना दे सकता है उतना चार्ज करता है हर कंज्यूमर से। तो इसका मतलब जो first degree of, uh, Price Discrimination है उसमें कंज्यूमर सरप्लस नहीं होगा। First degree of Price Discrimination में कंज्यूमर सरप्लस नहीं होता है, ठीक है। पूरा जो कंज्यूमर सरप्लस है वो एकाधिकारी जो है वो अपने लाभ के रूप में वसूल कर लेता है। आइए थोड़ा सा इसको हम ग्राफ के द्वारा देखते हैं। ये डिमांड कर्व है आपका देखा हुआ है, एस डी यहाँ पे डिमांड कर्व है। इस डिमांड कर्व में और ये सप्लाई कर्व है, दोनों ई पॉइंट पे काटते हैं। हमें पता है कि ये ई पॉइंट पे ओपी कीमत निर्धारित होती है। दिया हुआ ये डायग्राम हम कई बार देख चुके हैं, सैकड़ों बार देख चुके हैं रादर। ये ओपी हमारी कीमत है, ये कीमत बाजार में फिक्स होती है। और ये इससे ऊपर जो है ये फिक्स हुई, लेकिन डिमांड कर्व का ये हिस्सा, यहाँ तो लोग इससे ज़्यादा कीमत देने को तैयार थे, तो इसके नीचे का जो एरिया है उसको हम कंज्यूमर सरप्लस है, कंज्यूमर सरप्लस हम ऐसे नापते हैं। लेकिन अब एकाधिकारी में अगर वो फर्स्ट डिग्री का Price Discrimination करता है तो जो ए कंज्यूमर है, जो उस वस्तु की बाजार के आधार पूर्ण प्रतियोगिता होती तो उसको ओपी कीमत देनी पड़ती, यानी ए क्यू कीमत देनी पड़ती, लेकिन वो कितनी कीमत देने के लिए तैयार है, ए एच के लिए। तो जो Discriminating Monopoly के अंतर्गत जो मोनोपोलिस्ट है वो क्या करेगा, ए कंज्यूमर से ए एच कीमत लेगा। इसका मतलब ये जो कंज्यूमर सरप्लस उसको मिलता था वो नहीं मिलेगा। बी कंज्यूमर से वो बी आई कीमत वसूल करेगा, क्योंकि बी कंज्यूमर जो है वो बी आई कीमत देने के लिए तैयार है, आई बी कीमत देने के लिए तैयार है, तो उससे वो आई बी कीमत ही वसूल करेगा। जो सी कंज्यूमर है उससे वो जे सी कीमत वसूल करेगा। इसका अर्थ ये हुआ कि जो first degree of Price Discrimination है उसमें कंज्यूमर का सरप्लस जीरो होगा, कुछ नहीं होगा। ये सारा जो कंज्यूमर, सारा कंज्यूमर का जो सरप्लस था ये हमें प्राप्त नहीं होगा, ये सारा चला जाएगा।
अगर इसके विपरीत हम सेकेंड डिग्री Price Discrimination को देखें तो उसमें जो मोनोपोलिस्ट है वो कंज्यूमर को अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर देता है और उस हर ग्रुप से अलग अलग कीमत वसूल करना करता है। जैसे एरोप्लेन में दो क्लासेस बना दी, एक इकोनॉमिक क्लास और एक जो आपकी एग्जीक्यूटिव क्लास, या और भी हो सकती हैं, रेलवे में भी कई क्लासेज हैं, लेकिन प्लेन का हम एग्जांपल अच्छे से ले सकते हैं कि प्लेन में दो क्लास है, एक आपकी एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव क्लास है और दूसरा आपकी इकोनॉमिक क्लास है। दोनों में अलग अलग रेट वसूल करता है। ग्राहकों को दो समूह में बांट दिया, एग्जीक्यूटिव और इकोनॉमिकल। तो इस तरीके का जो Price Discrimination होता है उसको हम second degree of Price Discrimination कहते हैं और इसमें थोड़ा सा कंज्यूमर सरप्लस बच जाता है। हम देखते हैं कैसे। इस डायग्राम में हम देख सकते हैं, ये आपका तीन ग्रुप में उसने डिवाइड किया, मान लो ए, बी और एफ ग्रुप में डिवाइड किया। अब ए ग्रुप जो है वो उससे वो ए पी कीमत वसूल करेगा, ठीक है। बी ग्रुप जो है, जो उस वस्तु की पी ए से कम और पी बी से ज़्यादा कीमत दे सकता है, उससे वो पी बी कीमत वसूल करेगा। और एफ ग्रुप जो उस वस्तु की पी बी से कम और पी कीमत दे सकता है, उससे वो पी कीमत वसूल करेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो ए ग्रुप ऑफ कंज्यूमर्स हैं जो उस वस्तु की ए एक्स या ओ पी ए कीमत देने को तैयार हैं, उनसे वो ओ पी ए या ए एक्स कीमत लेगा। और इसका मतलब ये हुआ कि कुछ हिस्सा डिमांड कर्व का बच जाएगा जहाँ से कंज्यूमर सरप्लस रह जाएगा। इसी तरीके से बी ग्रुप के लिए कुछ कंज्यूमर सरप्लस बच जाएगा और सी ग्रुप के लिए कुछ कंज्यूमर सरप्लस बच जाएगा। लेकिन अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये जो कंज्यूमर सरप्लस है इसको अगर हम जोड़ेंगे तो कुल कंज्यूमर सरप्लस जो P S P E area के बराबर था उससे ये काफ़ी कम है। तो second degree of Price Discrimination में अलग अलग ग्रुप में डिवाइड करेगा, एक जो ग्रुप जितनी कीमत दे सकता है उसके हिसाब से वो कीमत वसूल करेगा। यहाँ पे हमने देखा ए ग्रुप से वो पी ए कीमत वसूल करेगा, बी ग्रुप जो पी ए और पी बी के बीच में कीमत दे सकता है उससे वो पी बी कीमत वसूल करेगा और तीसरे ग्रुप से वो पी ओ पी कीमत वसूल करेगा। और इस आधार पे कुछ जो कंज्यूमर सरप्लस है वो उपभोक्ताओं को मिल जाएगा। इस तरीके से अगर Price Discrimination होता है तो इसको हम second degree of Price Discrimination कहते हैं। और फिर अब अगला है आपका डिस्क्रिमिनेशन ऑफ थर्ड ऑर्डर या थर्ड डिग्री Price Discrimination. इसमें मोनोपोलिस्ट क्या करेगा, मार्केट को सब मार्केट्स में डिवाइड कर देगा और हर मार्केट से अलग अलग प्राइस चार्ज करेगा। जैसे कि उसने मार्केट को डिवाइड कर दिया घरेलू बाजार और विदेशी बाजार में। घरेलू बाजार में अलग कीमत वसूल करेगा और विदेशी बाजार में अलग कीमत वसूल करेगा। हमने डंपिंग का एग्जाम्पल देखा था, हमने ये कहा था कि डंपिंग में घरेलू बाजार में ज़्यादा कीमत वसूल की जाती है और विदेशी बाजार में कम कीमत वसूल की जाती है, depending on the elasticity of demand in different market. तो थर्ड डिग्री के Price Discrimination में वो मार्केट को अलग अलग डिवाइड कर देगा, जिसको मार्केट सेगमेंटेशन कहते हैं, और उसके आधार पे वो अलग अलग कीमत वसूल करेगा। तो ये होगा हमारा third degree of Price Discrimination.
नेक्स्ट है हमारा कि Price Discrimination के लिए आवश्यक शर्तें क्या हैं, या हम ये कह सकते हैं कि Price Discrimination कब पॉसिबल है, किन स्थितियों में Price Discrimination हो सकता है और किन स्थितियों में Price Discrimination नहीं हो सकता। तो पहला तो जो कंडीशन है वो है कि Monopoly एग्जिस्ट करनी चाहिए, Monopoly होनी चाहिए। अगर Monopoly नहीं है तो Price Discrimination नहीं हो सकता। अगर किसी वस्तु के तीन चार पाँच बेचने वाले हैं तो उनका आपस में कंपटीशन होगा, जिसके कारण कीमत विभेद नहीं हो सकता। जो गुड्स है वो सब्सिट्यूट्स हो जाएँगी एक सेलर की दूसरे सेलर के साथ। इसके साथ साथ मार्केट का सेपरेट होना जरूरी है, अलग-अलग बाजार का होना जरूरी है। अगर मान लो बाजार अलग-अलग नहीं है तो जहाँ पे वो वस्तु सस्ती बेच रहा है वो वहाँ से लोग उस सस्ती वस्तु को खरीदेंगे और वहाँ बेच देंगे जहाँ पे वो वस्तु महँगी बेची जा रही है। तो एकाधिकारी को उससे लाभ नहीं होगा, क्योंकि उसकी उस मार्केट में बिक्री काफ़ी कम हो जाएगी या लगभग समाप्त हो सकती है जहाँ पर वो ज़्यादा कीमत वसूल करता है, क्योंकि जो व्यक्ति हैं वो एक मार्केट में खरीद के दूसरे मार्केट में बेच सकते हैं। या इससे उल्टा कि जो बी मार्केट में खरीदने वाले हैं जहाँ कीमत मांग की मांग बेलोचदार है और कीमत ज़्यादा वसूल कर रहा है, तो बी मार्केट के कंज्यूमर्स अगर सेपरेट मार्केट नहीं है तो ए मार्केट में जाएँगे और वहाँ से उस वस्तु को खरीदेंगे, बी मार्केट में उस वस्तु को नहीं खरीदेंगे। तो ये इस मार्केट का सेपरेशन होना जरूरी है। तो सेपरेट मार्केट किसी भी Price Discrimination के लिए ज़रूरी है। तीसरा है आपका production of commodity by order. अगर हम आदेश के द्वारा किसी वस्तु को बनाते हैं तो उसमें Price Discrimination होगा, क्योंकि अगर आपको एक बेड बनवाना है तो हर बेड बनाने वाले से जो बेड बनाने वाला है वो अलग-अलग कीमत वसूल करता है जिस हिसाब से डिमांड होती है। या हम सोच सकते हैं कि कोई कंपनीज है वो अपने कंपनीज में जो या कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स है वो अपना सब काम ऑटोमेटेड करना चाहता है, तो जिस कंसल्टेंसी ग्रुप के पास वो जाता है तो उसके ऑर्डर के हिसाब से, उसकी जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से उसको एक ऑटोमेशन का पैकेज दिया जाएगा। तो इस कंडीशन में अगर किसी कमोडिटी का प्रोडक्शन बाई ऑर्डर होता है तो Price Discrimination जो है वो पॉसिबल है, वहाँ पे Price Discrimination हो सकता है। नेक्स्ट और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि मांग की लोच अलग-अलग होनी चाहिए। दो ग्राहकों को वो अलग-अलग कीमत पे तभी बेच सकता है अगर दोनों ग्राहकों की मांग की लोच अलग-अलग हो। अगर एक जैसी मांग की लोच होगी तो उस कंडीशन में Price Discrimination संभव ही नहीं है, नहीं होगा। तो डिफरेंट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड दोनों बाजारों में होनी जरूरी है। अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड डिफरेंट नहीं होगी तो जो Price Discrimination है वो पॉसिबल नहीं है, वो प्रॉफिटेबल नहीं होगा। नेक्स्ट, कई बार लीगल सैंक्शन के कारण भी, हमने बिजली का एग्जाम्पल दिया था, बिजली वितरण जो कंपनियाँ हैं वो अलग-अलग कीमत वसूल करती हैं खेती में और उद्योगों में और घरे घरेलू उपयोग के लिए, ग्रामीण और शहरी इलाकों में उपयोग के लिए। तो ये लीगल सैंक्शन के द्वारा भी कीमत विभेद हो सकता है। इसके बाद आपका कंज्यूमर की अज्ञानता के कारण भी कीमत विभेद हो सकता है। हम कई बार एग्जाम्पल देते हैं, अगर सेक्टर सत्रह चंडीगढ़ में खरीदने जाते हैं तो वहाँ एक ही जैसी वस्तु की कंज्यूमर अलग कीमत दे देने के लिए तैयार है और अगर हम किसी दूसरे एरिया में जाते हैं जहाँ पर पोश एरिया नहीं है तो वहाँ पे उस वस्तु, वही वस्तु हमें कम कीमत में मिल सकती है। ठीक है, तो कंज्यूमर के व्यवहार के कारण कई बार कंज्यूमर को पता ही नहीं होता कि इस वस्तु को ये कितनी, इसकी कीमत है क्या, कितनी, कितने में बेची जा रही है। तो जो मोनोपोलिस्ट है वो कंज्यूमर की इग्नोरेंस का फ़ायदा उठा के उनसे अलग-अलग कीमत वसूल कर सकता है। तो इग्नोरेंस ऑफ कंज्यूमर भी एक कारण है जिसके द्वारा कीमत विभेद हो सकता है। इसके बाद खासकर सर्विसेज में कीमत विभेद इसके कारण भी हो सकता है कि उसकी जो प्रकृति है वो नॉन ट्रांसफरेबल होती है, गैर हस्तांतरणीय होती है। एक का काम दूसरा नहीं कर सकता। एक हार्ट का बहुत अच्छा डॉक्टर अगर है तो वो हार्ट का इलाज वही कर सकता है, दूसरा नहीं कर सकता इतना अच्छा। तो इसका मतलब वो अपनी सर्विसेज को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। तो उस कंडीशन में कीमत विभेद हो सकता है क्योंकि उस काम को केवल वही कर सकता है, तो उस कंडीशन में वो कीमत विभेद कर सकता है। तो ये थी हमारी कीमत विभेद के अलग-अलग शर्तें या वो कौन सी स्थितियाँ हैं जिनमें कीमत विभेद संभव है। इसके साथ-साथ अगर प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन है, वस्तु की गुणवत्ता में अंतर है, तब तो कीमत विभेद हो ही सकता है, उसके आधार पर कीमत विभेद किया जा सकता है। अब कीमत विभेद लाभदायक कब होगा? हमने थोड़ी देर पहले बात की। कीमत विभेद तब लाभदायक होगा जब ग्राहकों के अलग-अलग समूह या अलग-अलग बाजारों में मांग की लोच अलग-अलग होगी। जहां पे मांग की लोच बेलोचदार होगी, एक से कम होगी, तो उस कंडीशन में एकाधिकारी ज़्यादा कीमत रख सकता है। और अगर जहां की मांग की लोच लोचदार होगी वहां वो कीमत कम रखेगा। यानी मांग की लोच में अंतर होना जरूरी है, तभी प्रॉफिटेबल होगा, अदरवाइज प्रॉफिटेबल नहीं होगा। हमें पता है एमआर का फार्मूला हमने बहुत बार देखा है, मार्जिनल रेवेन्यू किसके बराबर होता है? Average revenue E minus one by E. अगर ये ई अलग अलग नहीं हो, एक जैसी हो, ए आर भी एक जैसा होगा, तो इसका मतलब एम आर हर कंडीशन में एक समान होगा, तो उस स्थिति में जो कीमत विभेद है वो संभव नहीं है, कीमत विभेद संभव नहीं होगा। मान लो ए आर जो है किसी वस्तु का दस है और दो बाजार हैं, एक बाजार में ई जो है दो है और दूसरे बाजार में पाँच है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अगर जब इलास्टिसिटी दो है, इसकी वैल्यू टू है, तो two minus one by two, one by two into ten, five आ जाएगा। और जब इलास्टिसिटी फाइव है तो five minus one by five, four by five into ten, eight आ गया। अब ये मार्जिनल रेवेन्यू दोनों बाजारों में तभी अलग होगा जब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड अलग होगी। अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड एक होगी, अगर मान लो ये चार ही होती या दो होती या पाँच होती, अगर दोनों बाजारों में एक जैसी होती तो एमआर दोनों मार्केट का एक समान होता और उस कंडीशन में कीमत विभेद जो है वो लाभदायक नहीं होता, उसको कोई लाभ नहीं मिलता। ठीक है, कीमत विभेद कब लाभदायक होगा? कीमत विभेद तब लाभदायक होगा जब दोनों बाजारों में कीमत की लोच अलग-अलग होगी। अब आते हैं हम कि जो इक्विलिब्रियम है एक Price Discrimination वाली Monopoly में विभेदीकृत एकाधिकार के अंतर्गत संतुलन किस तरीके से होगा। संतुलन का मीनिंग हम पहले जान चुके हैं। संतुलन से हमारा अभिप्राय है कि वो स्थिति जिसमें जो एजेंट्स हैं जहाँ हैं वहीं रहना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम मोनोपोलिस्ट की बात कर रहे हैं, तो मोनोपोलिस्ट वहाँ संतुलन में होगा जहाँ उसके लाभ अधिकतम हैं, और अगर हानि हो रही है तो उसकी हानि न्यूनतम है। तो इक्विलिब्रियम पॉइंट निकालने के लिए हमें उसके लाभों को अधिकतम करके देखना होगा, क्योंकि हम Price Discrimination की स्थिति को, अ, डिस्कस कर रहे हैं, यानी वो स्थिति जिसमें दो बाजार हैं अलग-अलग, दोनों समूह से अलग-अलग कीमत लेता है, तो उसमें मोन-, जो मोनोपोलिस्ट है, जो एकाधिकारी है, उसको दो निर्णय लेने होंगे, दो डिसीजन लेने होंगे। पहला डिसीजन है कि वो कुल उत्पादन कितना करे। ठीक है, आगे के लेक्चर में हम ये जानने की कोशिश भी करेंगे कि को, अ, कौन से तरीके हैं जिनके द्वारा वो ये डिसाइड करेगा कि उसकी आउटपुट कितनी होनी चाहिए। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है डिसीजन उसको लेना पड़ेगा, वो ये लेना पड़ेगा कि जो ए मार्केट है, जो पहला मार्केट है या तीन मार्केट हैं, तो ए मार्केट में वो कितना सामान बेचे, किस कीमत पे बेचे, बी मार्केट में वो कितना सामान बेचे और किस कीमत पे बेचे, इसी तरीके से सी मार्केट में वो कितना सामान बेचे और किस कीमत पे बेचे। ये डिसीजन इक्विलिब्रियम ज्ञात करने के लिए एक भेदमूलक एकाधिकारी को, विभेदीकृत एकाधिकारी को लेने होंगे। यानी ए मार्केट में वो कितनी क्वांटिटी सोल्व करे, अगर दो मार्केट का हम डिवीजन सोचते हैं तो, और किस कीमत पे करे, और इसी तरीके से बी मार्केट में उसका प्राइस क्या होना चाहिए और बी मार्केट में उसे कितनी क्वांटिटी बेचनी चाहिए। अब अपना अगर उसे रिवेन्यू ज़्यादा करना है तो उसे क्या करना पड़ेगा कि अपने प्रोडक्ट को इस तरीके से एक मार्केट से दूसरे मार्केट में शिफ्ट करना पड़ेगा ताकि उसके लाभ जो हैं वो अधिकतम हो, और वो तब तक शिफ्ट करता रहेगा जब तक एम आर ए और एम आर बी के बराबर नहीं हो जाता। हमने थोड़ी देर पहले ये डिस्कस किया था कि दो बाजार थे, ए बाजार में मांग की लोच दो थी, यानी वो बेलोचदार थी अगर अपेक्षाकृत कंपैरिजन में, नॉर्मली हम एक से कम बेलोचदार मानते हैं। दूसरे बाजार में मांग की लोच पाँच है। अब हम ये देखेंगे जहां मांग की लोच दो थी वहां उसका एम आर फाइव है, और जहां मांग की लोच उसकी फाइव थी वहां उसका एम आर जो है वो एट है। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि अगर एक एकाधिकारी ए मार्केट में अपनी वस्तु की बिक्री करता है तो उस कंडीशन में उसे अतिरिक्त इकाई को बेचने से पाँच रुपये प्राप्त होंगे। इसी तरीके से अगर वो बी मार्केट में उस वस्तु को बेचता है तो उसे आठ रुपये प्राप्त होंगे। इसका अर्थ ये हुआ कि कोई अगर एकाधिकारी ए बाजार से अपना सामान निकालता है, एक इकाई निकालता है, तो उसे पाँच रुपये का नुकसान होगा, लेकिन जब वो उसको बी मार्केट में बेचेगा तो उसे आठ रुपये का फायदा होगा, यानी उसको नेट तीन रुपये गेन होंगे। तो इस कंडीशन में एकाधिकारी क्या करेगा कि ए बाजार से अपना सामान निकाल के बी बाजार में बेचेगा। जब वो ए बाजार से अपना सामान निकालेगा तो वहाँ पर उसका जो रिमेनिंग गुड्स हैं उनका एमआर जो है वो बढ़ता जाएगा और यहाँ एमआर घटता जाएगा। वो ये क्रिया तब तक करता रहेगा जब दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं हो जाते और उस कंडीशन में उसका रिवेन्यू जो है वो मैक्सिमाइज हो जाएगा जब दोनों मार्केट का एमआर एक समान हो जाएगा। तो मोनोपोलिस्ट जो है वो गेन करेगा अगर वो मार्केट ए से सामान निकाल के मार्केट बी में शिफ्ट करता है। अब हम देखते हैं कि इक्विलिब्रियम की कंडीशंस कौन सी हैं। इक्विलिब्रियम की कंडीशन बेसिकली वही है जो हमने पहले देखी थी। दो कंडीशन थी, फर्स्ट ऑर्डर जहाँ एम आर एम सी एक दूसरे के बराबर है, सेकंड कंडीशन एम सी जो है वो ऊपर की तरफ उठता हुआ होना चाहिए। तो वो शर्तें वही की वही हैं, लेकिन यहाँ पे क्योंकि हम दो मार्केट की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें चेंजेस होगा। तो पहली शर्त तो ये है कि जो दो मार्केट हैं उनमें रिवेन्यू या दो या जितनी भी मार्केट में वो डिवाइड करता है मार्केट को, सब में जो मार्जिनल रिवेन्यू है वो एक दूसरे के बराबर होना चाहिए। यानी M R A is equal to M R B is equal to M R C is equal to M R D, जितने में वो डिवाइड करता है उनका हर मार्केट में एम आर एक दूसरे के बराबर होना चाहिए। इसके साथ साथ ये एम आर ए और एम आर बी तो एक साथ होने ही चाहिए, लेकिन ये सारे जो मार्जिनल कॉस्ट है उसके बराबर भी होने चाहिए, क्योंकि कंडीशन वही है, एम आर और एम सी एक दूसरे के बराबर होने चाहिए। तो ये जो एम आर ए और एम आर बी है ये एम सी के बराबर होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन पूरी होती हैं तो जो मोनोपोलिस्ट है उसके प्रॉफिट जो है वो मैक्सिमम होंगे, वो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर पाएगा। आइए अब इसको थोड़ा सा डायग्रामेटिकली इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। दो बाजार हैं, ए बाजार, बी मार्केट ए, ठीक है। पहले ए मार्केट का देख लेते हैं। ए मार्केट में ये हमारा एम आर है, ये हमारा ए आर है। इसी तरीके से हम सब मार्केट बी देखते हैं, ये सब मार्केट मी का, बी का एम आर है और ये सब मार्केट बी का ए आर है। हमें, हम, हमें पता है ए आर कर्व जो होता है वो हमारा डिमांड कर्व होता है। तो इसको देखने से आप बता सकते हो कि कौन से बाजार में मांग की लोच कम है और किसमें ज़्यादा है। आपको देखते ही आप समझ जाएंगे कि जो हमारी सब मार्केट ए है उसमें मांग की लोच बेलोचदार है, जबकि सब मार्केट ए में मांग की लोच लोचदार है। दो मार्केट हैं, एक बेलोचदार है जिसको हमने सब मार्केट ए बनाया और दूसरी मार्केट है सब मार्केट बी। अब हमें क्या है, हमें ये पता लगाना है, क्वेश्चन वही है कि एक उत्पादक कितना कुल उत्पादन करे और हर बाजार में कितना कितना सामान बेचे और किस कीमत पे बेचे। तो ये इस डायग्राम के द्वारा हम यही जानने का प्रयास करेंगे और उसका तरीका बहुत आसान है। हमें मार्जिनल कंडीशन का पता है। पहली कंडीशन है एम आर और एम सी एक दूसरे के बराबर होने चाहिए। इसका मतलब हमें टोटल मार्केट का एम आर और एम सी देखना पड़ेगा। एम सी तो वही रहेगी क्योंकि हमने प्रोडक्शन को एक ही कंडीशन के अंतर्गत माना है, उसमें हमने कोई चेंजेस नहीं अज्यूम किए हैं। तो यहाँ पे जो हमारी टोटल मार्केट का ए आर और एम आर है, इन दोनों का जोड़ हॉरिजॉन्टल सम हो जाएगा, ऐसे जुड़ते जाएंगे। अब ध्यान से देखिए, यहाँ से ऊपर तो बी मार्केट है ही नहीं, तो यहाँ से ऊपर का जो हिस्सा है वो ए मार्केट का आ गया वहाँ से नीचे जो है दोनों ऐड होके आएँगे तो थोड़ा सा तेज़ी से बढ़ेंगे। तो ये हमारे टोटल ए आर और टोटल एम आर कर्व है। ये हमारा एम आर कर्व है, टोटल एम आर और ये टोटल ए आर। मार्केट का जो ए आर है ये हमने इंडिविजुअल मार्केट का देखा, अलग अलग मार्केट के उपभागों का देखा जिसमें उसने डिवाइड किया था, लेकिन एक एकाधिकारी जो एम आर कर्व फेस कर रहा है वो ये है और ये ए आर कर्व है। अब हमारे लिए आसान हो जाएगा कि ये पता लगाना कि वो कितनी मात्रा का उत्पादन करे। हमें एम सी कर्व ड्रा करना है। एम सी कर्व ड्रा करते ही दोनों का जहाँ इंटरेक्शन होगा वो हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट है। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन की पहली कंडीशन है M R should be equal to M C और दूसरी कंडीशन है एम सी ऊपर की तरफ उठता हुआ होना चाहिए। दोनों कंडीशन पूरी हो रही हैं, इसका मतलब ये हमारा संतुलन का बिंदु है। इस संतुलन के बिंदु के ऊपर जो कुल उत्पादन की मात्रा है वो ओ क्यू टी होगी। तो इसका मतलब जो पहला क्वेश्चन था ये पता लगाना कि जो एकाधिकारी है वो कितनी मात्रा में अपनी वस्तु का उत्पादन करे, उसका सॉल्यूशन हमें मिल गया। यहाँ प्राइस पे हम नहीं जाते हैं क्योंकि यहाँ अगर प्राइस निकालेंगे तो एवरेज प्राइस आएगा, दोनों मार्केट का एवरेज आएगा, तो यहाँ से आगे नहीं जाते हैं हम। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा पॉइंट आ गया, जो एम आर आ गया, इस एम आर को दोनों मार्केट तक लेके जाना है जो सब मार्केट है। तो एक सीधी लाइन मैंने ड्रॉ कर दी, इस सीधी लाइन पे ये एम आर कर्व जो है, ये एम आर का लेवल है इक्विलिब्रियम पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ए मार्केट है उस मार्केट में इक्विलिब्रियम यहाँ होगा, इस बिंदु पर होगा, और इस बिंदु के ऊपर संतुलन उत्पादन की मात्रा कितनी होगी, ओ क्यू है। इसका मतलब जो ए बाजार है जिसमें मांग बेलोचदार थी उसमें ओ क्यू ए क्वांटिटी की बिक्री होगी और कीमत क्या रखी जाएगी, ओ पी ए, ये कीमत होगी। ए आर कर्व से हमें कीमत पता लगती है, तो ये क्वांटिटी हमें पता लग जाएगी और इससे हम कीमत निकाल सकते हैं। इसका मतलब जो एकाधिकारी है उसको पता लग गया कि कुल कितना उत्पादन करना है और ए बाजार में कितना बेचना है और किस कीमत पे बेचना है। इसी तरीके से हम बी पैनल में देखते हैं, जो सब मार्केट बी थी जहां मांग लोचदार थी, वहां वो ओ क्यू बी के बराबर वस्तु की बिक्री करेगा और उसे ओ पी बी कीमत रखनी पड़ेगी। उस स्थिति में उसके लाभ जो है वो अधिकतम होंगे। तो यहाँ पे जो हम क्वेश्चन ले, जो हमें हमने क्वेश्चन लिए थे कि जिनका आंसर ढूंढना था कि कुल कितना उत्पादन करेगा, ये हमें पता लग गया। कुल उत्पादन करेगा ओ क्यू टी के बराबर। मार्केट ए में कितना सामान बेचेगा, कितने सामान की बिक्री होगी, ओ क्यू ए की कीमत क्या रखेगा, ओ पी ए। इसी तरीके से मार्केट बी में कुल उत्पादन कितना होगा, ओ क्यू बी, किस कीमत पे बेचेगा, ओ पी बी कीमत पे बेचेगा। अब एक चीज़ ध्यान रख देने वाली है जो हमें समझना जरूरी है कि हम सब मार्केट ए की तरफ देखते हैं। ये कौन सी बाजार थी जहां मांग की लोच बेलोचदार थी, और बी मार्केट कौन सी थी जहां मांग की लोच लोचदार थी। अब ध्यान से देखिए, जहां मांग की लोच बेलोचदार थी इस मार्केट में थी, ए मार्केट में, वहां जो है वस्तु की कीमत जो है वो ज़्यादा है और वस्तु की इकाइयां कम है। यानी जहां मांग बेलोचदार है वहां एकाधिकारी कम वस्तुएं बेचेगा और उनसे ज़्यादा कीमत वसूल करेगा। इसी तरीके से जो जहां मांग लोचदार है वहां वो ज़्यादा मात्रा में वस्तुएं बेचेगा और कीमतों को कम रखेगा। इस स्थिति में एकाधिकारी के लाभ जो हैं वो अधिकतम होंगे।
आइए, अब हम जानते हैं कि जो Discriminatory Monopoly है, उसके समाज को क्या लाभ हो सकते हैं, क्या हानि हो सकते हैं, इसको डिस्कस करते हैं लास्ट में। पहला है कि Price Discrimination के लाभदायक प्रभाव कौन से हो सकते हैं। पहला तो it may be beneficial to poor, निर्धन वर्ग के लोगों के लिए लाभदायक हो सकता है क्योंकि उन्हें सस्ती दर पे वस्तुओं और सेवाओं या उपयोगिताओं का वितरण किया जा सकता है, जिसके कारण जो निर्धन वर्ग है उसको कीमत विभेद के फलस्वरूप लाभ हो सकता है। इसके साथ साथ जो हमारे पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज हैं, पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज जैसे पानी की सप्लाई होगी गाँव में, आपका रेलवे की सप्लाई होगी, ये पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज हैं। तो पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज जो हैं उनको काफ़ी कम रेट पे प्रोवाइड किया जा सकता है Price Discrimination के द्वारा। जो पे नहीं कर सकते उनको वो सेवाएँ जो हैं वो कम रेट के ऊपर प्रोवाइड करवाई जा सकती हैं। इसके साथ साथ जो रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन होता है वो Price Discrimination के अंतर्गत अधिकतम हो सकता है, क्योंकि अगर हम Price Discrimination नहीं करेंगे तो समाज का एक बड़ा हिस्सा उन चीज़ों का यूज नहीं कर पाएगा और इसलिए जो प्रोडक्शन है वो उनके हिसाब से, उस हिसाब से नहीं हो पाएगा। इसलिए Price Discrimination के कारण जो किसी कंट्री के रिसोर्सेज हैं वो पूरे यूटिलाइज हो सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम मान लो Price Discrimination, डंपिंग भी एक Price Discrimination है, विदेशों में अगर कम कीमत पर बेच पाएँ तब भी हमारे देश के संसाधन जो हैं वो ज़्यादा यूज हो सकते हैं। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से देखें तो Price Discrimination करने वाला ज़्यादा रिवेन्यू अर्न कर सकता है और अपने बिजनेस को फ़ायदा उठा सकता है और अपने बिजनेस के आकार को बढ़ा सकता है। इसके साथ साथ Price Discrimination का जो कंज्यूमर्स हैं, कंज्यूमर्स के ग्रुप हैं, जैसे सीनियर सिटीजन्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको डिस्काउंट वगैरह देते हैं तो इसके कारण उनको लाभ हो सकता है। इसके कारण हमारा एकाधिकार, विभेदीकृत एकाधिकार के कारण। हालाँकि इसके कुछ हार्मफुल इफेक्ट भी हो सकते हैं Price Discrimination के। पहला तो जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उनका प्रॉपर यूज नहीं होता, क्योंकि जो एकाधिकारी है वो उन वस्तुओं का उत्पादन करेगा जहां कीमत विभेद ज़्यादा मात्रा में हो सकता है, ज़्यादा कुछ लोगों से वो बहुत ज़्यादा कीमत वसूल कर सकता है। तो इस कंडीशन में जो प्रोडक्शन की स्ट्रक्चर है वो डिस्टॉर्ट हो जाएगी, यानी जो लग्जरी गुड्स हैं उनका प्रोडक्शन ज़्यादा होगा और जो असेंशियल गुड्स हैं उनका प्रोडक्शन घट जाएगा, क्योंकि वहाँ पे Price Discrimination पॉसिबल नहीं है। तो जिसके कारण क्या होगा, जो प्रोडक्शन की स्ट्रक्चर है वो इकोनॉमी में डिस्टॉर्ट हो सकती है। इसके साथ साथ कुल प्रोडक्शन की मा-, जो मात्रा है वो भी कम हो सकती है, क्योंकि एकाधिकारी अपनी वस्तु का प्रोडक्शन इस तरीके से करेगा कि जहां मांग बेलोचदार है वहां कम बेचेगा, अगर कम बेचेगा तो उसका प्रोडक्शन जो है वो कम होगा। इसका मतलब कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट करने के लिए वो अपने प्रोडक्शन की मात्रा को घटा सकता है, जो भी समाज के लिए हानिकारक होगी। इसके साथ साथ समाज में कुछ लोगों को कुछ वस्तुओं की ज़रूरत से ज़्यादा कीमत देनी पड़ती है, फ्री मार्केट में उनको कम कीमत पे वसूल हो सकती है, तो इसके कारण समाज के एक बड़े वर्ग को इसके कारण नुकसान हो सकता है। इसके साथ साथ जो नेक्स्ट है हमारा कि एकाधिकार की अवस्था में हमें मार्केट को सेपरेट करना ज़रूरी है, और जब हम मार्केट को सेपरेट करते हैं तो उसके लिए हमें कुछ कॉस्ट इनकर करनी पड़ती है। दो बाज़ार को अलग अलग किया तो उसके लिए कुछ लागत वहन करनी पड़ती है, ताकि एक मार्केट से कंज्यूमर दूसरे मार्केट में ना आए। उनको रोकना, उनको आर्टिफिशियली रोकना हमारे लिए ज़रूरी है। तो उसके लिए उसकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, और ये एक वेस्टफुल एक्सपेंडिचर है, उसका कोई यूज़ नहीं है, तो इस वेस्टफुल एक्सपेंडिचर से बचा जा सकता है। तो ये हार्मफुल इफेक्ट हैं Price Discrimination के लिए। आज के लिए इतना ही। आज के इस लेक्चर में हमने शुरुआत की थी Price Discrimination होता क्या है, Price Discrimination के टाइप्स क्या हैं, Price Discrimination की डिग्री क्या है, Price Discrimination के अंतर्गत एक एकाधिकारी का संतुलन किस तरीके से होगा, जहां बेलोचदार मांग है वहां कीमत किस तरीके से निर्धारित होगी या कितनी होगी, कितनी मात्रा बेचे, और जहां लोचदार बाजार है या लोचदार मांग वाला बाजार है वहां पर वो कितनी कीमत रखे और किस कितनी मात्रा में वस्तु की बिक्री करे। ये सारे क्वेश्चंस का आंसर हमने जानने की कोशिश की और लास्ट में हमने देखा कि जो Discriminating Monopoly है उसके हार्मफुल इफेक्ट क्या हैं और बेनिफिशियल इफेक्ट क्या है। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद आपके धैर्यपूर्वक सुनने के लिए। Thank you.